दोस्तों जल्दी से अपने चनल आर्गर जी को सब्सक्राइब कर लें और इस घंटी पर क्लिक कर लें ता कि आपको पता दल जाया कि अपने इंगलिज का पीरिड शुरू हो चुका है कैसे हो आप लोग और मैं हूँ आपका टीचर असिस्टेंट आपसर हरीश मीना और अभी आप लोग मेरे से समझने वाले हो एक्चल में एक पोएम को समझने वाले हो तो हम लोगों ने अभी तक काफी स्लेबस कर चुके हम लोग जो कुछ टॉपिक बाकी है कुछ पोएम जो हम लोग कर लें कुछ दूनों में तो आप लोग अपनी बढ़ाई करते रहें और आज हम करेंगे एंड्रू मारवल ने लिखिए यह और बिसिकली इंवर्श्टी के स्लेबस में है आप स्लेबस चैक कर सकते हैं ठीक है तो शुरू करते हैं पहले पोएम को थोड़ा सा में एंड्रू मारवल के बारे में थे एक और एक ब्रिटिकली को ब्लॉंग करते हैं यह साथ में यह भूत ही फिमस पॉलिटिकल सेट्रिस थे अपने टाइम के यह यह सेटायार कटाक्स वगरा यह किया करते थे उस वक्त की राजनितिक परसित्यों के हूं पार इन्होंने अपनी जो सबसे बेस्ट पोईट्री थी ना बोल सकते हो वो उस वक्त लिखे थी इंटरेग्नम के दौरान इंटरेग्नम क्या है इंटरेग्नम एक ऐसा पीरिड था 1649-1660 के दौरान वो पीरिड था 11 साल का यह वो पीरिड था जब चार्ल्स फर्स्ट की डैथ हो थी मतल्को मार दिया था रिपब्लीकन बोल सकते हैं रिवलुशनरी इसके द्वारा जो क्रॉम्वेल के अंडर में मतलब काम कर रहे था उस वक्त लिखेंट उसको मार दिया गया और उसके बाद में 1660 में उसका बेटा फिर राजा बना तो यह बीच के जो 11 साल था जब रि पॉलिटिकली एक तरसे जुड़े वे थे यह कह सकते हो आप सिंग आसन के साथ में जुड़े थे तरीके से इंडिरेक्ली नहीं पर इंडिरेक्ली जुड़े वे थे तो इन्होंने इस दौरान इस इंट्रेक्टन की पेरिड़ के दौरान अपनी काफी बैस्त पोईट भी बोल सकते हो जिनमें से आप जो आज पढ़ने वाले हैं यह भी उसी टाइम की लिखी गई पोई में हाँ पब्लिश यह बाद में होई थी पब्लिश होई थी जो एक तरस के बाद में पब्लिश होई है तो यह थोड़ा सा बीसिक आइडिया है इंट्रु मारा लुड़े से काइस काइसे ली पतार रूप्ल डेक्स थी हैं से घ् Toby अबलत हैं आगे बड़ते हैं यहां पर है और साप यूए चीज बढ़ा चड़ा कर देखा कर दो सकते हो की चीजों को बहुत बढ़ा चड़ा कर देखा है तो इक चीज तो पहली-पहली यहां आ गए कि had we but world enough in time कि अगर हमारे पास में परियाप्त समय होता had we but world enough in time अगर इस अंसार में हमारे पास परियाप्त समय होता this coyness lady were no crime तो ये lady तुम्हें जो सर्म आ रही है तुम जो सर्मिंदी की feel करती हो तुम शर्मीलापन feel करती हो कोई जो सर्मीलापन है ना तुम्हें ये तुम्हारा सर्मीलापन कोई crime नहीं होता तो अभी क्या है देखो क्योंकि इंसान के पास लिमिटेड टाइम है इंसान के पास में तो टाइम लिमिटेड होता अब जाता एक फिक्स लाइफ पेरिड है उसी दौरान जो कुछ करना है तो टाइम लिमिटेड है तो इसी बात को ध्यान लगते बोल रहा है कि अगर टाइम हमारे पास में अनलिमिटेड होता तो फिर क्या होता तब तो तुम्हारी जो ये सर्मीलापन है वो कोई crime नहीं होता परन्तु अभी crime है तो देखो सर्मीलेपन को भी crime दिखा रहा है तो यह है हाइपरबली यहां पर बड़ा चड़ा कि इस चीज को दिखाना है ना तो देखो एक्च्वल में क्योंकि यह poem क्या है कि लव poem भी है इसमें एक लवर है जो अपनी प्रेमिका को मनाने की कौशी कर रहा है किस चीज के लिए to have physical relationship यानि सारीक संबंद मनाने के लिए प हमरे परियाप्त नहीं है अगर समय परियाप्त होता तो तुम्हारी यह सरमीलापन तुम्हें जो शर्मारी यह सब चीजों में involved होने में में सब काम करने में तो this our सरमीलापन क्राइम नहीं होता अगर हमार पास परियाफ समय होता परंतु क्यों कि हमार पास परियाफ समय नहीं है समय हमारा रातों से निकली जा रहा है इसलिए तुम्हारा सरमीलापन एक क्राइम है सिला सिला वो यह बोलना चाहरा है ठीक है वी वूड सेट डाउन अब सारफ हमें चलना है यह वो सिच्वेशन किस कंडीशन में बोल रहा है उस कंडीशन में कि अगर हमारे पास में सफिशेंट टाइम होता परियाद समय होता तो हम क्या क्या करते वी वूड़ से डाउन हम साथ में बैठते एंड थिंक विच वे टू वॉक और सोचते कि किदर चल चाहिए चीज़े करते तो देखो लॉंग लव एल क्या है ला क्या है एक वंजन को इंगलिस न बोलते इक वंसोनेंट का रिपिटिशन हो रहा है लेका रिपिटिशन रवर्ड के स्टार्टिंग में उत्तरुंत उसके बाद में वावल सेम है ठीक है वावल डिफ्रेंट हो बिताते यू उसके कनारारेख वाहाँ बैठके वाहाँ पर वहाँ चल जाती भारत में चले जाती है वो वहां से सथाा भारता लड़की को ना तो अतिश योगतीं ये भी क्या है veni और अधाक टिया में दो नदिया मिलती है मतलब लग ये ऐसा होता है ऑसा होता ये जब नदी जहां पर समूदर में ज आके के मिलती है ना तो उसको mouth of the river बोलते हैं river का मूँ बोलते हैं तो उस के लाकियों क्या बोलते हैं estuary बोलते हैं geography के terms में तो हंबर भी एक estuary है वहाँ पर दो नदी आके मिलती है चलन समुदर में और वह और रिवर्स का तो नॉर्थ इंग्लेंड में है तो वहां के लिए बोल रहा है कि I by the tide of humber would complain यानि वहाँ पर जो humber estuary है वहाँ पर जो लहरे उठती हैं तो मैं वहाँ पर जाके complain करता कंप्लेंड करने का मतलब ऐसा है कि lovers complain करते हैं इसका मतलब है lovers love song रहे हैं यानि कि यहाँ पर वह कहना चाहता है कि अगर हमारे पास परियाप समय होता तो तुम तो गंगा नदी के किनारे जाके रूबी ढून रही होती और मैं हमबर estuary पे पहुंचकर love song गारा होता I would love you 10 years before the flood और मैं तुम से प्यार करता कब तक कबसे flood के 10 साल पहले से यह flood क्या है देखो biblical terms में किसमें biblical जो कहानिया बाइबल में जो कहानिया उसमें यह है कि प्राचिन जमानों बहुत प्राचिन टैम में एक बहुत भेंकर flood आई थी तो उस तो उस वक्त की बात बताई जा रही है कि दस साल पहले से मैं तुमसे प्यार करता है अतिश योगती भर भर के मतलब देखो अगर अगर अतिश योगती करने है तो ऐसी करो एक्जेशन दिखाना तो ऐसा दिखाओ कि भई मैं उस समय से तुमसे प्यार कर रहा हूता अगर मेरे पास परियाब समय होता तो और तुम चाहो तो मुझे मना कर सकती थी तुम मुझे लगातार नकारती रहती कब तक तिल दा कनवर्जन अफ जीऊज अब देखो यहां तो पास्ट में पहुंच गया हजारों साल पहले और यहां फ्यूचर में पहुंच गया देखो बिब्लीकल यह भी बिब्लीकल इव बात आती है मतलब इस तरह से मानते पहले लिखा जाता था बोले जाता था आप थोड़ी से हार्मनी भी स्टाबलिस हो रही है प्रंदू पहले से बोलते थे कि भाई जूज एक टाइम ऐसा आएगा जब सारे जू यहूदी जू कौन ते यहूदी यहूदी क्या है वो कनव सबके सब मर के आत्मा के रूप में खड़े हो जाएंगी मतलब ऐसा बाइबल में लिखा हुआ है तो उस गटना की बात हो रही है कि जब सारे जूज कनवर्ट हो जाएंगी भाविश्य में उस समय तक तुम मुझे रिफ्यूज करती रहती है तो देखो दो अतिश योगती यहां पर देखो एक तो यह कि मैं तुमसे कब से प्यार करता हूं पास्ट में जब वो ग्रेट फ्लेट आई थी उससे भी दस साल पहले से ठीक है और तुम मुझे कब तक नकार्ती रहती मतलब जब चाहँ तो नकार्ती रहती कब तक भविश्य में आज की समय से भविश्य में जो इनकी बीच में वो चल रहा है ना एक तरीके से इनका प्रेम प्रसंग वो तब तक चलता रहता पास्ट में ग्रेट फ्लेट की दस साल पहले से भविश्य में जूज अब कनवर्ट होंगे तब तक ठीक है माई वेस्टेबल लव शुट ग्रो वास्टर देन एंपाय सामराज्यों से बड़ा हो जाता एंड मोर श्लो और धीर धीर बढ़ता यानी एक्चल में लव मेकिंग बारे में एक बात कही जाती है कि अपनी इंद्रियों को ज्यादा फील करवाती है तो उस चीज़ की बात हो रही है कि मेरा जो वेजिटेबल लव है मेरा जो फिजिकल लव है वो सामराज्यों से भी बड़ा हो जाता और बोल सकते हो एंड हंड्रेड येर्स चुड़ गो टू प्रेज और बताओ कैसे सामराज्यों से बड़ा हो जाता देखो वो बता रहा है कि मेरे सौ साल तो इस चीज में वैती होता है कि इस चीज में हंड्रेड येर्स करता रहता एंड और बोर रहा है कि आंखें प्लस ललाट तक तुमारी आँखों की प्रसंजा करता और तुमारे ललाट को घूरता रहता उसको देखता रहता रहता तो मैं इतना समय तो सिर्फ इस चीज़ में वतीद करता मतलब गजब देखो इंसांग पास फाल तू समय हो तो और को प्रड़क्टिव क्राव नहीं करेगा बंदा अपनी गल्फ्रेंड की आपको की तारीफ कर रहा है उसके ललाट की तारीफ कर रहा है बोल रहा है कि मैं सो साल तो इसमें वतीद कर देता हमारे तो जिंदगी नहीं होती सो साल की चलो ठीक बढ़ता है खेर टू लगा देता कि चीज में प्रतेक ब्रैश्ट को करने तो फूर्स होती है दोने से एक एक इस तक इस तरीत की तरह पड़ें इस इसमें कोई गलत चीज ना लें मैं एक टीचर की तरह आपको बढ़ा रहा हूं कि क्या हो रहा है मतलब किस तरह से पोईट ने लिखा है किस तरह से तारीफ करी है और आप उसे ऐसे स्टुडेंट एक लिटेचर की स्टुडेंट तरह समझें ठीक है तो दो सो साल उसकी हर ब्र निकाल देगा और और 200-200-400 साल इसमें निकाल देगा मतलब देखो इतना अगर इस पर अंगिना टाइम होता तो यह इतना टाइम यहां लगाता उसकी तारीफ करने में और एक चीज में बताहता हूं पोईट्री में जब लड़की के फिजीकल पार्ट्स यानि सार्विक अ तो तो मतलब तीस हजार साल वह रेस्ट पूड़ी पार्ट में उसकी तारीफ करने में बिता देता अगर उसके पास में अंगिनत समय होता तो देखो यह सब है hyperboli यह क्या है यह एक यूग लगा देता है अब देखो साल की बात खतम हो गई हजारों सालों की बात खतम होगी अब सीधे यूग पर आ गया हमारा हो यह को रहा है and age at least to every part एक एक यूग लगा देता है एक एक हिस्से पर and the last age should show your heart और लास्ट आखरी जो एज आखरी जो यूग हो ना उसमें तुम्हारे दिल पर आता है तुम्हारे दिल की बात कहता है तुम्हारे दिल को दर्शा आता दुनिया को कि तुम्हारे दिल कितना अच्छा है for lady you deserve this state अब देखो lady तुम इस सामराज्य की मतलब हकदार हो डिजर्व करती हो इस स्टेट यह किस सामराजी की बात हो लिए उसके सरीर की बात हो लिए तुम्हारे पास में अतना सुन्दर तुम इसकी हकदार हो तुम डिजर्व करती हो इस सामराज्य का nor would I love it lower rate परन तुम यह चीजे explain कर दी साफ साफ जाहिर करती कि वो किस तरह से उससे महबत करता है और वो कितना कितना समय ले ले लिता अगर उसके एक एक अंग को वह describe करने बैठता अगर उसके पास में बहुत सारा समय unlimited समय होता तो तो देखो अब यहां तक हमने कर लिया है अब इसमें एक द अर्दा था repetition रहा है तो अलेटेशन होना चीए परंतो अलेटेशन नहीं है था कि तुरंत बाद में क्या रहा है आई वावल और वावल जोगे है यहां पर क्या यूज़र है थर्टी थाउजन में समाल रहा है ठीक है अब देखो इसमें conversion of use एक यह चीज और एक है तैन से years before the flood, तो दो incident बताए गए हैं, दो incident की तुलना की गई है, खुद के love making extent से, यानि कि वो किस हद तक कब तक उससे प्यार करता है, वो कब तक उससे refuse करती, मतलब उसके प्यार करने का समय और उसका refuse करने का limit, दोनों कब से प्यार करना शुरू करता है, कब से वो refuse करती रहती, त जो incident से यहाँ पर यह यूज हो रहा है, metaphysical conceit, तो देखो, metaphysical poetry में metaphysical conceit बहुत पाई जाती है, तो इस तरह से metaphysical conceit, metaphysical conceit ऐसे होती है, कि किसी incident की है, किसी object की इस तरह से तुलना करना, एक दूसरे incident object से, जो की actual में उनका क्यों तुलना होई नहीं सकती, मतलब आप सोचों के इनकी तुलना कैसे हो रही है, यह तो बिल्कुल डिस से मिला रहा है, बिल्कुली अलग है, बिल्कुली एकदम अल से, conversion of juice से, तो यह metaphysical क्या है, conceit है, ठीक है, अब आगे बढ़ता है, but at my back, I always hear time-savinged chariot, hurrying near, अब देखो, यहाँ पर यह है, continue वाग के आगे, देखो, ऐसा पहले वी कह बार हो गया, पर अन्तु मैं हर बार ऐसा explain नहीं करूंगा, मतलब पूरी पर मैं करूंगा, बहुत टा करा जिता हूं, ताकि आपको समझ माजा है, जब एक line है, ठीक है, एक line है, वो यहाँ पर आपको poetry की line complete नहीं हो रही है, मतलब sentence पूरा नहीं हो रहा, sentence आगे भी continue है, अगली line में, तो इसको बोलते है, n-e-m-ment, n-e-m-ment, n-e-m-ment में ही j and i silent होता है, तो n-e-m-ment पढ़ता ह at my back, I always here, times winged chariot, hurrying near, तो यह बाद के continue है, ठीक है, तो देखो, वो बोल रहा है कि at my back, परंतु, यह समों पर conditioners नहीं बता दी, कि मैं यह सब करता, अगर में unlimited time होता है, तुम्हारा सरमीला पन भी कोई crime नहीं होता, अगर unlimited time होता, ठीक है, परंतु, परंतु, but at my back, I always here, पर पीछे पीछे दोड़ रहा है, उसके दोड़ने की अवाज मुझे लगातार समय देती है, times winged chariot, यह क्या हो गया है, यह है, time in समय का घुड़ा, आप बोल सकते हो इसको कि समय एक घुड़े पर सवार है, एक मेज बताए गई है, कि समय जिसे घुड़े पर सवार है, और घ घुड़ा लगातार पीछे दोड़ रहा है आपके, तो ठक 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 घुड़े की दोड़ने के अवाद आ रही है, तो बोल रहा है कि मैं unlimited यह सब करता, अगर मेरे पीछे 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 दोड़ रहा है, समय निकले जा रहा है, पीछा कर रहा है, तो हमारे समय मतला हमारे अपकी नपल यहानि कि बहुत सकते हो राकिस्तान पड़ा हुआ है, यह एक मैटाफर किसके लिए इस्तमाल हुआ है, ओले एज के लिए, ऐसक होता है, क्योंकि देखू, प्यार मट्बत के लिए सिर्फ जवानि है, बुड़ा पा थुड़ी नहीं, तो बेसीकली इस्तमाल ह तो बोल रहा है कि आगे समय में जैसे जवानी बीच जाएगी तो हमारे सामने क्या है एक पूरा बुढ़ापे रूपी बहुत रखत्यों रेगिस्तान पड़ा हुआ है तो बुढ़ा बुढ़ापे में जाके तुम सुनदर नहीं रहोगी तो अब इस वहाँ पर तुम्हारी सुनदर गवोजाएगी तुम उस वखत सुनदर नहीं रहोगी और देखो यहां तक कि उसने ये भी इमेजिन कर लिया है कि तुम्हारे मार्बल वॉल्ट यह नहीं तुम भविशम फिर मर भी जाओगे और तुम्हें दफना दिया जाएगा एक तरीके से मार्बल वॉल्ट में मार्बल के एक मतलब ताबूत में दफना दिया जाएगा शैल साउंड माई एकवेंग साउंड और उसमें बोल सकते हो कि तुम्हारे उस ताबूत के अंदर मेरा जो गाना है ना मेरा गीत प्रेम गीत है वो भी सुनाई तुम्हें नहीं पढ़ेगा देन वॉंस शैल ट्राय देट लॉंग प्रिजर्वड वर्जिनिटी और देखो यहां पर जो हैना यह डेस्क्रिप्शन है यह है लव का ग्रॉटेस्क यू डेस्क्रिप्शन क्या है तुम्हारे मतलब तुम्हें उस ताबूत के अंदर मेरा प्रेम भरा सी गीत तो सनाई देगा नहीं उस वक्त ठीक है साथ में देन वॉंग शैल ट्राइट लॉंग प्रिजर्वड वर्जिनिटी और कीडे हूं यह ना वर्जिनिटी का मतलब हम बोच सकते हूं कि जिसने प्रिजिकल लव नहीं किया हो कभी यह ना यहीं कि उस तरह से जो अभी तक किसी फिजिकल वरेशन्शिप में नहीं आई हो ऐसे लड़के लड़की को वर्जिन बहुतते हैं तो बता रहे हैं कि देन वॉंग शैल ट्राइट लॉंग प्रिजर्वड वर्जिनिटी की कीडे इस वो तुम से एक तरह से फिजिकल लव करें यानि कि जब तुम ताबुत में रखना दिया जाएगा तो तुम्हारे सरीर के साथ में कौन लव करेगा कीड़े सारी मोबाईल गंटी आ गेथी हैं तो हम लोग कहा थे हां तो देख जो कीड़े हैं वो कीड़े क्या हैं वो तुम्हारे साथ में फिजिकल लव करेंगे एक तरक्या से यानि कि उस समय उस अवस्था में तुम ताबूत के अंदर बंद हो जाओगी यानि एक भविशे की बात बारा है कि भविशे में हमारे सामने मुझे सिर्फ रेकिस्ता नजरा रहा है जिसमें कोई फिजिकल लव हो हो नई सकता और उसके बाद मैं मौत भी हो जाएगी कि तुम ताबूत के अंदर इनकर तुमारी साथ में कौन करेंका फिजिकल लव कीडे करेंगे और किसा वस्ताम करेंगे तुम वर्जी नहीं मर सांगा यानिन तुम मेरे साथ कोई फिजिकल रिगक्ष एस्टफ डेथ हो जाएगी और तुम्हारा साथ में कौन सारीक संबंद मनाएगा कौन फिजिकल लव करेगा कीडे करेंगे इस ताबोत के अंदर यह है ग्रेटेस क्यों डेस्क्रिप्शन अब यहाँ ठीक है एंड यूर क्वेंट ओनर टू डस्ट और तुम्हारा जो यह अजीब जो क्योंकि वह बूर है कि जवानी में लवमेकिंग मैं तुम किस तरह का सम्मान बीच मिला रहे हैं यह कौन से सम्मान है कोई सम्मान वाली बात तो आनी नीची पर तुम्हारा जो यह अजीब सा सम्मान है न तू अ मिल जाएगा उसावस्था यासि मिल जाएगी और जू मी प्यार करने की चछा है वह भी सिब 보이 बोड़ा हो जाऊँगा या फिर मर जाऊँगा जो भी आवस्था होगी तो उस अवस्था में प्यार करने की इच्छा रहेगी नहीं फिजिकल लव रहेंगी और तुम्हारा सारा सम्मान मिट्टी में मिल जाएगा और मेरी सारी कैपैसिटी और मेरी सारी इच्छाएं भी राक हो जाएंगी अब देखो इसको बोलते हैं understatement क्या बोलते हैं understatement क्या होता है understatement असा होता है हाइपरबली का उल्टा हाइपरबली में चीज को बड़ा चड़ाके दिखाते हैं understatement में बलकि चीज को छोटा बना देते हैं the graves a fine and private place कि ठीक है जो कब रहना वह एक अच्छी जगह है कबर को अच्छी जगह होती है understatement कबर को कितना नॉन सीरियस में लिया जा रहा है कि ग्रेव ठीक है अच्छी जगह है और प्राइवेट प्लेस प्राइवेट जगह है कोई और छेड़ता नहीं वहां पर कोई परिशान नहीं करता है तो ग्रेव अफाइन प्राइवेट प्लेस तो इसको बोलते है अंडर स्टेटमें बट नन आई थिंक डू देर एंब्रेस परंतु मुझे नहीं लगता ग्रेव कब्र के अंदर कोई गले मिल सकता है या प्यार कर सकता है वहां पर ऐसी चीज़ें नहीं हो सकती यानि कि मरने बाद में चीज़ें नहीं हो पाएंगी उससे पहले ही हो सकती है जवानी यह तभी हो सकती है बढ़ापे में नहीं हो सकती तो उस चीज के लिए बोल र मैं बूत प्रेट की बात नहीं कर रहा हूं ना उन चीजों में वह ब्लीब करता हूं पर बता रहा हूं कि किस तरह से अभी क्या है जो यूथफिल यू हूँ का मतलब बता है कलना यू मतलब कलर की जो आभी जवाने साफ साफ नजराती से सब अ हम गया wrapper कि तो गुरहें अभी तो उसकी जो youthful you, यहनि उसकी चमड़ी जो जवान है, उसकी जवानी को किस तर दिखाया गया है? चमड़ी जवान हो, और कह सकते हो कि किस तर से जवान हो, जैसे कि एक सुबसबय ताजा ओस की बुन दोती है, उस तर से हो तुम अब तुम. विलिंग सोल ट्रांसपायर सट एवरी पूर्वद इंस्टेंट फायर और अभी जब तक तुम्हारी जो यह जो सोल आत्मा है, विलिंग सोल का मतलब बोल सकते हो, क्योंकि जैसा मैंने बताया ना, पहले राइटर ने मेंशन भी किया है, जस्ट उपर ही, इंटु एशिज ऑल सब्सक्राइब करने की इसकी इच्छा है, मतलब विलिंग सोल है भी तो, ट्रांसपायर सट एवरी पूर विद इंस्टेंट फायर, और यह है अभी तो इसके कण-कण में, इस सोल के कण-कण में क्या है, वो अगनी जल रही है, कौनसी अगनी, वो सत्यो, फायर ओफ लवमे क्या है, की अभी तो, हम्हिएं जो लव्मेकिंग का खेल है न, वो खेल सकते हैं, अभी तो हम यह लवमेव मेख्यार सकते हैं, अभी तो, आप three さaf, आसलो अउविशी होता है न, सूका सूकी जिस्ट होता मेरा तो अम्रेस बड्स офф प्रेइश नहीं वो क्या होता है यह जो प्रेज, है इसकारती है कि जिस तरह से प्रेश 나올 जो योगल पंची होते है ना पेर जूडए वाले पंची उते हैं वो क्या करते दिन बार आपने प्यार कर सकते हैं love making में rather at once hour time divert को एक बार अगर हमारे time ने time ने हमको निगल लिया किसने हमारे time ने हमको निगल लिया अगर then language in slow chapped power तो उसके बाद में हम क्या होंगे powerless हो जाएंगे language weak हो जाएंगे कमजोर हो जाएंगे और कहां पड़े में होंगे उसकी slow chapped power कि समय के जबड़े slow chapped power की metaphor की मेटाफर इसमाल हुआ है किसके लिए metaphor हो है time की power के लिए time की पावर के लिए time अगर अपने जबढों में हमको भसा लेगा यह एक तरह से time को capture कर लेगा पकड़ लेगा जकड़ लेगा तो हम powerless हो जाएंगे बिल्कुल हम निशक्त हो जाएंगे हमार पास कोई शक्ति नहीं बचाएंगी और हम कमजोर हो जाएंगे उसके बाद हम कुछ नहीं कर पाएंगे तो यह slow स्लोचब पावर एक मेटाफर है किसके लिए टाइम की पावर के लिए टाइम की शक्ति के लिए ठीक है राधर एट वन सा टाइम डिवोर्ड लेंगविशन इस लोचब पावर लेट उस रूल और स्ट्रेंथ और स्वीटनेस अप इंटू वन बॉल तो अब दिखो वो बोल इसलिए समय है अभी तो जवान है हम लोग अपनी सारी स्ट्रेंथ को इखटा करते हैं और सारी महबबत को इखटा करते हैं अब इंटू वन बॉल यहां पर यह फिजीकल लव की बात हो रही है यहां पर सीधा-सीदा यह सेक्स की बात करने की हम लोग फिजीकल लव एंटीर यानि की समय के पंजो से फाड़ के निकाल लेंगे रॉफ स्टाइब तो आइर गेटस ओफ लाइफ यानि इस जीवन में जितना भी संगर्स हो जीवन के आइरन गेटस ओफ लाइफ एनि जीवन की जो लोहे के धरवाजे हैं ना उनको खोल के तोड ताड के हम अप बोल सकते हो सारी मुसीपतों को भाके उन्से हम लोग अपना pleasure एखटा कर सकते हैं pleasure प्रापट कर सकते हैं इसका आनद फिजिकल लब का तो दे पात्स है कि हम अपने सूरत को खड़ा नहीं कर सकते ही बात सच है कि हम अपने समय को समय को रोक नहीं सकते हैं, यह विल्क इम ररां परन्तों हम उसे भगात हो सकते हैं, है कि हम अभी लगाताह जो समह माझे पीछे दॉड़ रहा है। कर रहा है dictam ietti और हम अपने काम करें पर नहीं करेंगे तो समय हमको पकड़ लेगा है G करें ना तो हम अपने मतलब फिजीकल लव करना है जो भी प्यार महबद करना है जो भी जवानी में टाइम समय व्यक्तित करना जिनका हूं वो काम हम कर लें अभी तो समय हमको पकड़ने पाएगा हमार पीछ पीछे भागता रहेगा और वह हमको कैफ नहीं कर पाएगा तो उस से भगाना नहीं होता है एक्च्वल में बगाने का मतलब है समय तो पीछे भागेगा परन्तु हम उस्से जाधर स्पीड से भागेंगे हम अपना काम टाइम पर करते चलेंगे तो वह हमारे पीछे भागता रहेगा परन्तु वह पकड़ नहीं पाएगा इस तरीकी से बतान है इसमें क्या-kya चीजह है तो देखो इसमें एक दू मैंने बटाया है तो यह ऩी ह्परवली हो गया मेट्सिकल कंसीट हो तो इसमें हम बूल सकते हैं कुछ चीज हbirth होती है metaphysical poetry की जैसे कि Car bedroom थोड़ा से मिटा लेता हूं थोड़ा से पूरा हम भी मिटे ठेंगा जतना hyperbully क्या हुआ hyperbully फिर हम पढ़ने कार्प डायम क्या है कार्प डायम क्या होता है कि seize the day बोलते हैं यह अभी समय है अपना काम कर लो यह उस तरी की पुर्ल इंग है होरेस अपनी पोईट्री में इस्तमाल किया करते थे यह theme तो यह इस पुर्ल की थीम भी है सीज दे बोलते हैं इसको मतलब अभी तो भाई जो जो चीज है ना इसी दिन कर लो यानि समय रते अपना काम कर लो उस तरह की पूर्टी यह तो इसमें यह भी एक मैटाफीजिकल पूर्टी का फीचर है कार्ब डायं ठीक है फिर एक चीज और आती है विट्स बुद्धी किस किस तरह से थौट्स को किस तरह से आप बोच सकते हो अचाना के कैसी इमेज देदी ऐसी कंसीट लगा दी जो कि कुछ भी मतलब उसी को तुलना नहीं सकती किसी दे वह तो मैटाफीजिकल कंसीट थी परन तो उनको एपलाई करने के लिए विट्स तो लगती है ना तो विट fedagard के शिसना की तो आप सेनसो का कम बू जाएं तो देखो पोड्रीच वेट्र श्याहिर वैजमान दो का मतलब है और अपके थोट्स ने सॉर्लिक अरूर्ठ तॉर्ञल फंस और की यानि कि बोल सकते हैं अपर बेसिकलि एमॉशनस क्या है है इमोशनज यानि आपके फॉट और आपके emotions combine हो जाएं तो देखो poetry में इसमें thoughts क्यासे thoughts thoughts का मतलब knowledge है knowledge का मतलब यहां पर क्यासा आएगा उसने उधारन देती है biblical चीजे उसको knowledge है basic writer की कब flood आई थी कब Jews convert होंगे ऐसी घटनाओं को मतलब mention कर रहा है तो biblical thoughts को mention कर रहा है तो यह knowledge इसको शो कर रहे है उसके ठीक है यह तो knowledge हो गई thoughts and knowledge दूसची सेंसे emotions emotions कैसे उसकी emotions बिल्कुर involved है वो इन सब विचारों को व्यक्त करके इन thoughts को रखके इस ज्यान को रखके वो क्या बतानी कोशी कर रहा है वो अपने emotions को express कर रहा है कि भाई अभी जवानी का समय है अभी तो हम लोग love making कर सकते हैं बाद में नहीं उपाएगा बाद में तुम मर जाओगी मैं मर जाओगा तुम बुड़ी हो जाओगी मैं बुड़ा हो जाओगा इस सब चीज of sensibility है ना यह भी metaphysical poetry का एक feature है ठीक है तो इस चार-पांच features होते हैं समझ मागे होगा अप metaphysical poetry कोंगों से feature होते हैं कभी question आयन तो यह लिग देना इन पांच points पे अपना answer लिग देना detail में poetry के जो भी poem का explain करोगे जिस भी writer का explain करोगे उसके साब से आप answer लिग देना आपका झाल